Welcome to your stock my analysis series, जहां पर आप मुझे कमेंट में अपने स्टॉक का नाम बताते हो और मैं उसका प्रॉपर एनालिसिस करके आपके साथ शेयर करता हूं और हम उसमें देखने की कोशिश करते हैं कि रिसेंट में हमको कहां ट्रेड मिल सकता है और उस ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, हम कोई इंडिकेटर यूज़ नहीं करते हैं, सिर्फ price एक्शन को यूज़ करके पूरा एनालिसिस करते हैं और उस ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं। सो अब यार बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को करते हैं हम स्टार्ट। सो, हम आ चुके हैं IndiaMART के वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर एंड आज की इस वीडियो की मुझे रिक्वेस्ट मिली है निखिल आहूजा की तरफ से, तो वीडियो को करते हैं हम स्टार्ट। बहुत सारे इनसाइट पॉइंट मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, बहुत सारी लर्निंग आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो हज़ार उन्नीस में जब इसका I P O list हुआ था तब से हमको कंटिन्यूसली एक शानदार रैली इसमें देखने को मिली है। जहाँ पर अगर मैं इसके price एक्शन की बात करूँ तो देख सकते हो कंटिन्यूसली बुलिश था, काफ़ी टाइम से एक शानदार रैली ये दे रहा था और दो हज़ार फरवरी दो हज़ार इक्कीस में इसने एक ऑल टाइम हाई लगाया था, उसके बाद से दोबारा इसने वहीं पर टच किया, डबल टॉप बनाया। रिसेंट में हमको काफी अच्छी इसमें सेलिंग देखने को मिली, तो अभी हमको फ्रेश बाइंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए वो उसका रीजन भी मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ, राइट। तो सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको यहाँ पर डिस्कस कर लेता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो जब इसका I P O list हुआ था दो हज़ार उन्नीस में, तब इसके अगर फर्स्ट वीक का वॉल्यूम देखोगे आप तो आठ मिलियन के आसपास फर्स्ट वीक में यहाँ पर वॉल्यूम ट्रेड हुआ था, राइट। इतने इतने जो इसके शेयर है वो ट्रेड हुए थे, राइट। उसके बाद से यहाँ पर किसी बड़ी पार्टी ने फ्रेश बाइंग की थी इतनी, और उसके बाद से देख सकते हो काफी शानदार रैली हमको देखने को मिली, जहां पर जब भी price ऊपर की तरफ मूव किया है price ने, जैसे मैं यहां पर दिखाता हूं, यहां पर देख सकते हो price ऊपर की तरफ मूव कर रही थी, नीचे में वॉल्यूम भी इंक्रीज हो रहा था। फिर इस जगह पे देख सकते हो यहां पर भी price ऊपर की तरफ मूव कर रही थी, यहां पर भी वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा था। फिर उसके बाद देख सकते हो अगेन जब जब भी price ने ऊपर की तरफ मूव किया वहां पर वॉल्यूम हमको इंक्रीज होता हुआ नजर आया, राइट। ये ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको मैं आपको थोड़ी देर में और अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ, राइट। फिलहाल आप इतना ध्यान रखिए। अब आप देख सकते हो रिसेंट में हमको क्या हुआ, यहाँ पर हमको एक पैनिक सेलिंग भी देखने को मिल रही है। अभी रिसेंट में आप देखोगे तो लास्ट में हमको एक लास्ट वीक का जो कैंडल आप देखोगे तो काफ़ी हेवी वॉल्यूम था, ऑलमोस्ट देख सकते हो साढ़े तीन मिलियन यहाँ पर आसपास यहाँ पर जो है शेयर ट्रेड हुए, तो काफ़ी अच्छे वॉल्यूम के साथ यहाँ पर शेयर ट्रेड हुए, यानी कि किसी बड़ी पार्टी ने यहाँ पर सेलिंग की है, राइट। इतने टाइम से बाइंग हो रही थी और यहाँ पर हमको इस वीक में काफ़ी अच्छी सेलिंग देखने को मिली है। तो ये थोड़ी सी एक खराब news है। तो फिलहाल हमको क्या करना चाहिए वो मैं आपको दिखाऊँ। अब हम चलते हैं इसके छोटे टाइम फ्रेम पर, वहां पर मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर दिखाता हूँ। सो, मैंने इसका डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगाया। अब यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं अगर आपको दिखाऊं तो दो हज़ार उन्नीस से हमको कंटिन्यूसली शानदार रैली देखने को मिल रही थी। तो यहाँ पर इसने जो डबल टॉप बनाया वहाँ पर मैं एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर रहा हूँ ताकि आपको देखने में आसानी हो। सो, यहाँ पर मैं एक जोन को जोन ओके सो यहाँ पर मैंने एक जोन को क्रिएट किया। अब यहाँ पर आप देखोगे तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको दिखाऊंगा। ओके सो, यहाँ पर मैं दो रेड एरो से आपको दिखा देता हूँ कि एक फर्स्ट बार यहाँ पर हिट किया और सेकंड टाइम इसने यहाँ पर हिट किया। जब भी price ने इस लेवल को हिट किया उसके बाद हमको एक पैनिक सेलिंग इसमें देखने को मिली है। तो ये price है ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड के अराउंड या फिर nine nine thousand seven hundred six hundred का एक राउंड लेवल नंबर मान सकते हो। यहाँ पर जब भी price ने हिट किया हमको एक पैनिक सेलिंग इसमें देखने को मिली, राइट। काफ़ी स्ट्रॉन्ग रजिस्टेंस लेवल है। और एक चीज़ आपको मैं दिखाऊँ तो दो हज़ार उन्नीस में मतलब पिछले एक साल से इसने कोई रिटर्न भी बना के नहीं दिया है अपने इन्वेस्टर को, यानी कि जिन लोगों ने यहाँ पर फ्रेश बाइंग की होगी इस लेवल के आसपास ऑल टाइम हाई जब फरवरी में इसने लगाया था तब जिन लोगों ने फ्रेश बाइंग की उसके बाद से काफ़ी लॉन्ग टाइम तक यहाँ price साइडवेज रही डाउन ट्रेंड में, धीरे धीरे फिर अगेन price ने कंसोलिडेट करके ऊपर की तरफ मूव किया। फिर अगेन जब price ने यहाँ पर हिट किया अगेन ऑल टाइम हाई को हिट करने की कोशिश की, वहाँ से हमको अचानक से एक पैनिक सेलिंग देखने को मिली। नीचे में वॉल्यूम देखोगे तो काफ़ी अच्छे वॉल्यूम के साथ यहाँ पर गिरावट हुई है, राइट। काफ़ी अच्छे वॉल्यूम के साथ यहाँ पर सेलिंग होती हुई हमको नजर आई और रिसेंट में भी हमको काफ़ी अच्छी सेलिंग होती हुई नजर आ रही है। उसके पीछे का रीज़न क्या है, मैं आपको सिंपली रीज़न अभी आपको समझाने वाला हूँ। देख सकते हो आप यहाँ पर देख सकते हो दो हज़ार उन्नीस में जब इसका I P O list हुआ था तब से इसके अगर अर्निंग्स आप देखोगे तो नीचे में आप देख सकते हो यहाँ पर ई लिखा हुआ और ग्रीन ग्रीन कलर का साइन है, यानी कि जब भी इसकी अर्निंग आई है काफ़ी पॉजिटिव अर्निंग आ रही थी और काफ़ी शानदार हमको इसमें इसलिए price में भी ऊपर की तरफ मूव करती हुई नजर आ रही थी। लेकिन लास्ट टाइम आप देखोगे फरवरी दो जनवरी दो हज़ार इक्कीस के बाद से कंटिन्यूसली हमको इसमें इसकी जो अर्निंग है वो काफ़ी नेगेटिव आ रही थी, क्योंकि लॉकडाउन लग गया था, बहुत सारी सिचुएशन ख़राब हो चुकी थी, उसकी वजह से यहाँ पर कंटिन्यूसली price जो है एक हमको एक कोई इसकी जो अर्निंग आप देख सकते हो वो काफ़ी ख़राब थी, रेड रेड आपको दिख रही है, राइट। उसकी वजह से आप देख सकते हो यहाँ पर ये चीज़ हमको price में भी होती हुई नजर आई है कि दो हज़ार फरवरी दो हज़ार इक्कीस के बाद से देख सकते हो कंटिन्यूसली price में कोई मूवमेंट नहीं था और price कंटिन्यूसली एक साइडवेज हो चुकी है, राइट। तो फिलहाल हमको अभी इसमें फ्रेश बाइंग के लिए नहीं सोचना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि मैं एक टेक्निकल टेक्निकल एनालिसिस करता हूँ, ना कि मैं फंडामेंटल, राइट। अगर आप फंडामेंटल एनालिसिस करते हो तो वेल एंड गुड आप कर सकते हो, आप अपने हिसाब से प्लान बना सकते हो। लेकिन मेरी अगर मैं अपने मैं अपनी बात करूँ तो यहाँ पर सिंपली हम क्या हमको क्या देखने को मिल रहा है, फिलहाल इसकी अर्निंग भी खराब आ रही है और आपको पता है कि मैं फंडामेंटल की बिल्कुल भी बात नहीं करता, यहाँ पर मैं सिर्फ अर्निंग की बात कर रहा हूँ, वो भी चार्ट पे दिख रहा है, राइट। उसके अलावा मैं कुछ फंडामेंटल की कोई बात नहीं करूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हो सिंपली हमको आंखों में दिख रहा है, सामने से दिख रहा है कि कि ऊपर में जिसकी price जो है काफ़ी काफ़ी लॉन्ग टाइम से एक साइडवेज हो चुकी है। क्योंकि अगर मैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और अगर मैं आपको दिखाऊं तो देख सकते हो दो हज़ार उन्नीस से इसने ऑलमोस्ट आठ सौ परसेंट का रिटर्न बना के दिया अपने इन्वेस्टर को। यहाँ से देख सकते हो पिछले दो से तीन सालों में इसने आठ सौ परसेंट का रिटर्न ऑलरेडी इसने बना के दे चुकी है ये price. तो अब थोड़ा सा इसको टाइम लगेगा कंसोलिडेट करने के लिए। यहाँ पर देख सकते हो आठ सौ परसेंट का रिटर्न इसने बना के दिया, राइट। तो कुछ टाइम तो अब ये लेगी price अपने आप को एडजस्ट करने के लिए। तो इसीलिए फिलहाल जिन भी लोगों ने नीचे में जो फ्रेश बाइंग की होगी डेफिनेटली वो लोग अपना प्रॉफिट बुक कर रहे हैं यहाँ पर। और फिलहाल इसकी अर्निंग भी खराब आ रही तो इसकी वजह से price और ऊपर की तरफ मूव नहीं करती हुई नजर आ रही, राइट। तो फिलहाल हम मैं आपको दिखाऊं तो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था जिसको इसने ब्रेक किया था, उसके बाद से हमको पैनिक सेलिंग इसमें देखने को मिली। तो वो एक मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके, सो एक मैं एक जोन एक और क्रिएट कर रहा हूँ, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था ये वाला जोन।
ओके सो यहाँ पर देख सकते हो मैंने एक जोन को क्रिएट किया, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था, राइट। जब भी price ने इस जोन को हिट किया था और काफ़ी लॉन्ग टाइम से price इसके ऊपर सपोर्ट ले रही थी, जहाँ पर मैं कुछ ग्रीन एरो आपको दिखा देता हूँ, राइट। यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ ग्रीन एरो से मैं दिखा रहा हूँ कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था। लेकिन लास्ट टाइम क्या हुआ, आप यहाँ पर देख सकते हो कि जब price ने यहाँ पर हिट किया स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था और फाइनली इस जगह पर हमको एक ब्रेकडाउन देखने को मिला। यहाँ पर देख सकते हो एक price ने इस जोन के ऊपर सपोर्ट नहीं लिया, इमीडिएट हमको एक ब्रेकडाउन देखने को मिला। और यहाँ से अगर आपने फ्रेश बाइंग की तो यहाँ पर आपका सबसे अच्छा टाइम था प्रॉफिट बुक करने बुक करने का, राइट। अगर आपने पहले इसमें फ्रेश बाइंग की तो this is the best time to to book profit, right. यहाँ पर जिन लोगों ने प्रॉफिट बुक किया हुआ, काफ़ी लोगों ने प्रॉफिट बुक किया, क्योंकि यहाँ से हमको ट्रेंड बदलता हुआ नजर आया। फिर यहाँ पर कंफर्मेशन कब हुआ हमको कि यहाँ पर जब price ने आ, इस जोन को ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद देख सकते हो अगेन इसी लेवल को इसने रीटेस्ट किया, राइट। जब price ने ब्रेक किया दोबारा देख सकते हो यहाँ पर मैं अगर मैं price एक्शन से दिखाऊं तो यहाँ पर देख सकते हो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था, इसको इमीडिएट ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद रीटेस्ट किया इसी जोन को, और रीटेस्ट करने के बाद अगेन हमको एक सेलिंग देखने को मिली, काफ़ी अच्छी सेलिंग हमको यहाँ पर देखने को मिली। तो यहाँ पर देख सकते हो ऑलमोस्ट छः हज़ार सात सौ पचास रुपये से price यहाँ से गिरकर, अगर मैं आपको रिसेंट price की बात करूँ तो देख सकते हो यहाँ पर ऑलमोस्ट थर्टी थ्री परसेंट यानी thirty to thirty five percent का यहाँ पर गिरावट हमको लास्ट के एक से डेढ़ वीक में हमको इसमें एक से दो वीक में हमको इसमें देखने को मिली। तो काफ़ी अच्छी इसमें सेलिंग हो चुकी है। तो गाइस यार यहाँ पर ये सिचुएशन आप देखोगे, सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि ये जो सेलिंग हो रही है उसमें अगर वॉल्यूम नहीं होता तो डेफिनेटली मैं यहाँ पर फ्रेश बाइंग के लिए सोच सकता था। यहाँ पर देख सकते हो जो सेलिंग हो रही है अगर इसमें वॉल्यूम नहीं होता तो डेफिनेटली मैं फ्रेश बाइंग करता, लेकिन नीचे में आप वॉल्यूम देखोगे तो काफ़ी हैवी वॉल्यूम हमको इसमें देखने को मिला। इसका मतलब क्या है कि जो किसी बड़ी पार्टी ने यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग की या फिर उन्होंने किसी भी वजह से इसमें सेलिंग की, राइट। जब बड़ी पार्टी यहाँ से निकल रही तो हमको थोड़ा सा कॉन्शियस हो जाना चाहिए, यहाँ पर पैसा लगाने से पहले थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, राइट। तो अभी इसका नेक्स्ट सपोर्ट लेवल क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो अगेन मैं एक जोन क्रिएट कर रहा हूँ, ये इसका काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है और इसी के आसपास price भी फिलहाल ट्रेड करती हुई नजर आ रही है। जहां पर मैं अगर मैं कुछ ग्रीन एरो से दिखाऊं तो देख सकते हो लास्ट टाइम में price ने यहाँ पर काफ़ी अच्छे से कंसोलिडेट किया और अगेन price इसी जोन के आसपास आ चुकी है और यहीं पर देख सकते हो इस जोन के नीचे अभी तक इसने क्लोजिंग नहीं दी है। तो डेफिनेटली आप देख सकते हो काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है और यहाँ पर लास्ट वीक में हमको एक green candle, last day Friday को एक ग्रीन कैंडल भी हमको इसमें देखने को मिली, राइट। अभी तक price ने इस जोन के नीचे क्लोजिंग नहीं दी, यानी कि price की अगर मैं बात करूँ तो चार हज़ार four thousand four hundred fifty या फोर हंड्रेड के नीचे आप देख सकते हो कि एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, राइट। एक जोन है पाँच से दस रुपए की यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं होती, ऑलमोस्ट सौ रुपये की कोई खास वैल्यू नहीं है, तो आप सौ पचास रुपये की वैल्यू ना देखें, एवरेज में एक राउंड लेवल नंबर यहाँ पर बता रहा हूँ। I hope कि ये पॉइंट आप समझ चुके होंगे। अब मैं अगर इसका थोड़ा सा price एक्शन दिखाऊँ तो आपको देखने से पता चल रहा था, देख सकते हो यहाँ से price अगर कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ मूव कर रही थी, हमको कहाँ बाय करना चाहिए। जब price ऊपर की तरफ मूव करती हुई तभी हमको उसमें फ्रेश बाइंग करनी चाहिए, ताकि वहां पर हमारे पैसा बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, price ने एक डबल टॉप लगाया। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है डबल टॉप के ऊपर, एक price एक्शन स्ट्रेटजी मैंने सिखाई है, काफ़ी शानदार स्ट्रेटजी है।
आप किसी भी स्टॉक को देखते ही आप बता पाओगे कि उसका ट्रेंड कब बदलने वाला है। तो एक वीडियो बनाया तो उस वीडियो को आप जरूर देखना, आपको बहुत कुछ लर्निंग मिलने वाली है उस वीडियो में। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हो डबल टॉप इसने बनाया। डबल टॉप के बाद देख सकते हो price कंटिन्यूसली एक बेरिश सिग्नल में देखने को मिली, जहाँ पर price लो लो बनाती जा रही, राइट। तो फिलहाल आप अगर इसमें फ्रेश बाइंग की सोच रहे हो तो डेफिनेटली मेरी तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं है कि आप इसमें फ्रेश बाइंग करो। डेफिनेटली मैं तो मना करूंगा। ऑलमोस्ट हो सकता है कि फंडामेंटली काफ़ी अच्छा स्टॉक के फ्यूचर में अच्छा रिटर्न बना के दे सकता है, लेकिन फिलहाल price नीचे की तरफ जा रही तब मैं आपको नहीं बोलूंगा आप अभी इसमें फ्रेश बाइंग करो। अगेन जब price ऊपर की तरफ मूव करेगी तब मैं आपको ऑलरेडी वीडियो बनाऊंगा या फिर आप मुझे रिक्वेस्ट डाल सकते हो, तब मैं आपको बताऊंगा कि कहां पर आपको फ्रेश बाइंग करनी है। जैसे अगर मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर दिखाऊं तो देख सकते हो price अभी डाउन ट्रेंड में चल रही, तो कुछ इस टाइप का पैटर्न बना रही। तो यहाँ से अगर देख सकते हो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, राइट। तो अगर price यहाँ पर सपोर्ट लेने के बाद एक बाउंस करती है, बाउंस करने के बाद अगेन हमको सेलिंग देखने को मिलेगी और सेलिंग के बाद अगर price ऊपर की तरफ मूव करती है और इस लेवल को ब्रेक कर देती है, जैसे कि ऊपर में डबल टॉप बनाया, नीचे में अगर डबल बॉटम price बनाती है, तो ये देख सकते हो कुछ इस टाइप का पैटर्न अगर आपको हमको इसमें देखने को मिलता है कुछ टाइम बाद में, तब हम इस जगह पे हम फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। ये हमारा एंट्री पॉइंट हो सकता है। रिसेंट पे आप मैं बता रहा हूँ, आप अभी एंट्री मत करना वरना आप इसमें फंस सकते हो, राइट। तो यहाँ पर हमारा एंट्री पॉइंट होगा। फिलहाल आपको वेट करना है, price को थोड़ा सा एडजस्ट होने दीजिए। काफ़ी अच्छी सेलिंग हमको देखने को मिली है। हो सकता है कि price यहाँ से और सेलिंग करे, हम अभी फ्रेश बाइंग कर ले, उसके बाद और भी गिरावट हो, फिर हम इसमें स्टॉक को हम नुकसान में काटेंगे। इससे अच्छा है कि थोड़ा सा आप वेट कर लीजिए। थोड़ा सा वेट करने के बाद देखिए कि price किस तरह से बिहेव करती है, उसके बाद हम एंट्री लेंगे। I hope कि ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो चुकी होगी। काफ़ी सिंपल तरीके से मैंने समझाने की कोशिश की। अगर फिर भी आपको कुछ भी नहीं समझ में आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं आपको वहां पर जरूर रिप्लाई करूंगा और आपको और भी कुछ इनसाइट पॉइंट बताने की कोशिश करूंगा। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे स्टॉक के साथ।